नश्कार दोस्तों, ये वीडियो एक्टोरियल कम्पाइलेशन फो मेंज का पार्ट हैं। आप प्लेलिस्ट में जाके एक्टोरियल की वीडियोज पेपर वाइस और टोबिक वाइस देख सकते हों। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाग की वीडियोज को देखना चाहते हों, तो वीडियो के नेचे मुझूद जोइन बटन की साहिता से आप मेंबर्शिप को जोइन कर सकते हों। चलिए डिसकेशन स्टार्ट करते हैं। आप JS पेपर 2 के फेडरलिजम टोपिक से और इस टोपिक से आर्टकल को रिलेट कर सकते हों। यह मैप है। यहाँ पर आप लोकेशन देखिए। यह है मैंगलोर, मैंगलोर कहां पर है करनाटक में हैं। और नीचे यह है कासरगोर्ड, यह है केरला में। और यह कासरगोर्ड और मैंगलोर के बीच हाइवे हैं। क्योंकि देखो करनाटक का मैंगलोर ज्यादा डिफलाप्ट है ऐसंपैनले इसर मेंगलोर के कासरगोर्ड और आसपास के इलाखों से मैंगलोर метे की िस लिए लोग का मैंगोर में। और खास बात ये है कासर गोड और आस्पास के इलाकों में health infrastructure इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है तो लोग इलाज करवाने के लिए भी मैंगलोर में काफी ज़्यादा जाते हैं कासर गोड केरला के उन जिलों में से एक है जहां पर बहुत से किसान परभावित हुए हैं इंडोसल्फन की वज़े से इंडोसल्फन इंसेक्टिसाइड है ये किसान जान बूज के या फिर गलती से कंजूम कर लेते हैं जिससे बहुत से किसानों को नुक्सान पहुंसता है और इन में से बहुत सारे लोग जाते हैं मैंगलोर में इलाज करवाने के लिए तो ये हमने बात की समान्य दिनों की अब क्या हुआ है कासर गोड देखो COVID-19 का एक होट स्पोर्ट बनके इमर्ज हुआ है यहाँ पे बहुत सारे केस सामने आये है COVID-19 के तो जैसे ही लोग डाउन एनाउंस हुआ उसके बाद करनाटक ने अपना बोर्डर सील कर दिया उन्होंने ये हाईवे बंद कर दिया अब हाईवे बंद हो गया तो मतलब कासर गोड और आसपास के इलाकों से लोग जा नहीं सकते मैंगलोर में ठास करके इलाज करवाने के लिए अब कोविड-19 के अलावा भी तो बहुत सारे डिजीज से लोग सफर करते है न अब हाईवे ही बंद हो गया और यहाँ पर इन्फरस्टक्चर वीक है हेल्थ का तो वो मैंगलोर में नहीं जा सकते काम करने के लिए अब देखो करनाटक सरकार का अपना व्यू है करनाटक का कहना है बोल्डर सील हमने इसलिए किया है क्योंकि कासर गोड एक कोविड-19 के होट स्पोर्ट बनके इमर्ज हुआ है और यहाँ से बहुत सारे लोग अगर आएंगे मैंगलोर में तो कोविड-19 के करनाटक में भी जदा फैनले का खत्रा बन जाएगा इवन देखो केरला की सरकार ने ये भी विचार किया था कि कोविड-19 के पेशेंट को कासर गोड के बजाए मैंगलोर और करनाटक की दूसरी सीटीज में शिफ्ट कर दिया जाए क्योंकि यहाँ पर हेल्थ इंफरस्ट्रक्चर अच्छ इस डिजीज बहुत जदा फैल सकता है ये कहना है करनाटक सरकार के मंतरी का बई एक पेशेंट आता है पेशेंट के साथ एक रिलेटिव आता है इनको तो हम मेनेज कर सकते हैं बट साथ में और बहुत सारे लोग आ जाते हैं उनसे खत्रा पैदा हो जाता है तो केरला की सरक नहीं करवा पाएंगे तो उनकी देथ हो जाएगी इसलिए आप ये हाईवे खोल दो करनाटक ने नहीं कोला मामला पहुंचा केरला हाई कोट में केरला हाई कोट ने आदेश दिया करनाटक की सरकार को कि आप ये हाईवे खोल दीजिए वैसे देखो essential commodities के supply अभी भी हो रही हैं सिरफ ट्रक आने जाने दिया जाते हैं बाकी कोई भी आने जाने नहीं दिया जाता इस हाईवे पर मुवमेंट पूरी तरह से बंद है essential commodities के ट्रकों को छोड़ कर तो केरला हाई कोट में जब आमला पहुंचा केरला हाई कोट ने करनाटक की सरकार को अदेश दिया कि देखो हमने ये highway इसलिए बंद किया हैं क्योंकि infection जो है novel coronavirus का वो करनाटक में ना फैल जाएं दूसरा करनाटक की सरकार ने एक बात ये भी बोली कि आपकी jurisdiction नहीं है इस मामले पर सुनवाई करने की तो इसके जबाब में केरला हाई कोट ने बोला देखो ये national highway है इसलिए हम हमारी जो addiction है हम जो directions दे रहे हैं वो center को दे रहे हैं कि आप ये highway खुलवाएए तो केरला हाई कोट ने अपना verdict दे दिया कि highway को open किया जाए बट करनाटक सरकार ने केरला हाई कोट के verdict को नहीं माना करनाटक की सरकार ने Supreme Court में petition file की कि हम इस highway को नहीं खुलेंगे तो Supreme Court ने अ ज़्यादा complicated बना सकता है हम आदेश देते हैं central government को कि वो दोनों राज्य सरकारों के बीच इस dispute को solve करवाएं ये देखो हमारे federalism की beauty है specifically बात करें तो Supreme Court ने union health secretary को बोला है कि आप दोनों राज्यों के health secretary के साथ बैठिये बात कीजिए और इस dispute का समधान निकाल लिए article में देखो ये कहा जाता है कि केरल की सरकार के जो arguments है वो weak है weak कैसे है केरला में governor ने खुदी एक ordinance को promulgate किया जिसका नाम है केरला epidemic disease ordinance 2020 इस ordinance में केरला ने ये प्रावधान किया है कि COVID-19 की महमारी को रोकने के लिए हम border seal कर सकते हैं भाया जब आप कर सकते हो तो फिर करनाटक भी तो कर सकता है ना समझ गए आप तो ऐसा ordinance लेकर आयो जिसमें आपने ये provision किया है कि हम border को seal कर सकते हैं और फिर आप ये बोलते हो कि करनाटक ने किया है जो गलत किया है मतलब double standards आप नहीं रख सकते हैं उसके बाद दूसरा argument आर्टकल में ये भी दिया जाता है कि इस ordinance मे ये भी provision किया गया है कि हम essential services को restrict कर सकते हैं जैसे health, food supply, fuel इन सबको हम restrict कर सकते हैं COVID-19 की महमारी को रोकने के लिए तो इन points की वज़े से केला की सरकार के जो arguments हैं वो weak हो जाते हैं समझने की कोशिस कीजिएगा राइटर ये ज़रूर कहते हैं कि हाँ जिन लोग को इलाज करवाना है उनको जाने दिया जाए मैंगलोर में बड़ जो arguments दिये जा रहे हैं उन पर सवाल उठाय जा रहे हैं राइटर के द्वरा समझ गे मतलब केरला की सरकार ने जो arguments दिये हैं कि हाईवे क्यों खोले जाना चाहिए उस पर सवाल उठाय जा रहा है राइटर के द्वरा में थोड़ा और फैक्ट सामने रखे जाते हैं देखो interstate migration quarantine ये union list में आते हैं जबकि prevention of infectious disease moving from one state to another ये concurrent list में आते हैं तो करनाटक की सरकार ने जो किया है वो कानून के विरुद नहीं है as such क्योंकि करनाटक की सरक चाहिए ने infectious disease को करनाटक में आने से रोकने के लिए ये कदम उठाया है जो की concurrent list में आता है बट हां dispute का जो समाधान है वो मिल बैटके होना चाहिए फिलाल ऐसी situation में हम ये afford नहीं कर सकते दो राज्यों के बीच विवाद हो या फिर दो किनी दूसरे groups के विवाद बीच वि इस discussion में फिलाल इतना ही है thank you thank you very much for discussion